Everyone, today we are going to start a very important topic, that is capital and revenue expenditure. In this regard मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, आप एग्जांपल से ठीक से सुनना। सपोज मैंने एक मोबाइल का शॉप खोलने का सोचा। इन this regard मैंने क्या किया, अपने पापा से 10 लाख रुपए का लोन लिया और जो 10 लाख रुपए का था मैंने उसको दो पार्ट में डिवाइड किया। 8 लाख रुपए का मैंने एक शॉप खरीदा और 2 लाख रुपए का मैंने क्या किया, मोबाइल खरीदा और मैं बिजनेस स्टार्ट कर दिया। इन this regarding जो 8 लाख रुपए का जो मैंने पेमेंट किया, जो मोबाइल जो शॉप खरीदा, वो शॉप का जो एक्सपेंडिचर था मेरे को लॉन्ग टर्म तक का बेनिफिट मिलने वाला है। बट मैंने जो 2 लाख रुपए का मोबाइल खरीदा वो मेरे को शॉर्ट टर्म तक का बेनिफिट देने वाला है, क्योंकि मैं कोशिश करूंगा ये जो 2 लाख रुपए है ये अकाउंटिंग पीरियड के अंदर अंदर मैं इसको सेल करके अपना पैसा रियलाइज करवा लूँ। तो जो भी पैसा, जो भी एक्सपेंडिचर इंकर्ड हुआ जिसका बेनिफिट मेरे को लॉन्ग टर्म तक का मिलता है उसे बोलते हैं अपना Capital Expenditure. बट जो एक्सपेंडिचर एक बार इंकर्ड करने के बाद जिसका बेनिफिट शॉर्ट टर्म तक का मिलता है, मतलब अकाउंटिंग पीरियड तक का मिलता है, उसको बोलते हैं Revenue Expenditure. इसका मैं दूसरा एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए मैंने एक स्टाफ रखा, स्टाफ को मैं सैलरी पेमेंट करना है अपने को, तो जो सैलरी मैं पेमेंट कर रहा हूँ, क्योंकि बिजनेस को डे टू डे एक्सपेंडिचर्स के लिए मैं ही ये सैलरी पेमेंट कर रहा हूँ, तो ये जो सैलरी पेमेंट कर रहा हूँ that will be treated as a revenue expenditure, क्योंकि मैं ये बिजनेस के डे टू डे एक्सपेंडिचर की तरह इसको ट्रीट करूंगा। बट Capital Expenditure मैंने मान लीजिए मैंने एक मशीन खरीदा, मैंने एक बिल्डिंग खरीदा, तो इसका बेनिफिट मेरे को लॉन्ग टर्म तक का, मतलब एक अकाउंटिंग पीरियड से ज्यादा का बेनिफिट मिलने वाला है, इसीलिए इसको क्या बोलेंगे हम लोग, इसे बोलेंगे हम लोग Capital Expenditure. ठीक है। यदि मैं अकाउंटिंग ट्रीटमेंट के बारे में बात करूं, यदि आप फाइनल अकाउंट पढ़े हो तो आपको पता होगा कि आपके बैलेंस शीट के एसेट साइड में जो भी आइटम होता है सारा का सारा वो Capital Expenditure होता है, और जो ट्रेडिंग एंड पीएल अकाउंट के जो आइटम्स होते हैं वो सारे के सारे वो होते हैं Revenue Expenditure. तो Revenue Expenditure, Capital Expenditure दोनों में हमको अंतर आपको समझ में आ गया होगा। इसके रिगार्डिंग एक और कॉन्सेप्ट है जो कि है deferred revenue expenditure. Deferred revenue expenditure एक स्पेशल टाइप का एक्सपेंडिचर है जिसमें दोनों के फीचर्स होते हैं, मतलब एक ऐसा एक्सपेंडिचर जिसके अंदर में दोनों का बेनिफिट्स हो, कैपिटल का भी और रेवेन्यू का भी। जो दिखने में लगे रेवेन्यू बट है होता है वो कैपिटल, फायदा देके जाता है कैपिटल वाला, उसे बोलते हैं Deferred Revenue Expenditure. मैं एग्जांपल समझाता हूँ। मैं जो शॉप खोला था मैंने उसके रिगार्डिंग मैंने क्या किया, 5 लाख रुपीज का एडवर्टाइजमेंट करवाया, जिसका बेनिफिट्स मेरे को ऐसा लगता है कि आने वाला 5 ईयर्स तक मेरे को बेनिफिट्स मिलने वाला है। जो 5 लाख रुपीज का जो मैंने पेमेंट किया एडवर्टाइजमेंट का, और जिसका बेनिफिट मेरे को 5 ईयर्स तक चलने वाला है, तो आप समझिए एडवर्टाइजमेंट को हम लोग पीएल के डेबिट में लिखते हैं। Advertisement will be treated as a revenue expenditure, मतलब नॉर्मली क्या होता है, एडवर्टाइजमेंट को हम लोग रेवेन्यू की तरह देखते हैं, बट इसका बेनिफिट मेरे को लॉन्ग टर्म तक मिल रहा है, आने वाला एक अकाउंटिंग पीरियड से ज्यादा का मिल रहा है, तो इसको Capital Expenditure की तरह भी देखा जा सकता है। तो हम लोग इस एक्सपेंडिचर, इस स्पेशल टाइप के एक्सपेंडिचर को हम लोग ट्रीट करते हैं Deferred Revenue Expenditure. तो Deferred Revenue Expenditure क्या होता है, वो एक्सपेंडिचर जो रेवेन्यू की तरह दिखता है बट वो इसका बेनिफिट जो है Capital Expenditure की तरह मिलता है, इसको बोलते हैं Deferred Revenue Expenditure. तो आपने तीन टॉपिक पढ़े, revenue, capital, deferred revenue expenditure. ठीक है, thank you.